हे गाइस, एक बार फिर से आप सभी का mr vyas के अंदर स्वागत है। और आज हम बात करने वाले हैं Web 3.0 के बारे में। क्या इंटरनेट बदलने वाला है? अगर आप एक डिजिटल मार्केटर है, ब्लॉगर है, यूट्यूबर है, एफिलिएट मार्केटर है या फिर सोशल मीडिया हैंडलर्स को चलाते हैं, तो क्या ये सब कुछ बदलने वाला है? अगर आप इसके बारे में ज्यादा डिटेल जानना चाहें तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। आज मैं थोड़ा सा इसके बारे में आपको कंप्लीट ओवरव्यू देने वाला हूं। और अगर इस पे आपको डिटेल स्टडी चाहिए तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, उस पे हम एक डेडिकेटेड वीडियो बनाएंगे कि Web 3.0 एग्जैक्टली कौन-कौन सी कंपनीज बना रही हैं। तो चलिए गाइस, शुरुआत करते हैं आज के इस एक्साइटिंग वीडियोस के अंदर। लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, जानना चाहते हैं ऐसी कोई exciting news related to digital marketing, तो मेक श्योर कीजिएगा आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। और अगर आप 9 days free blogging training series master series को ज्वाइन करना चाहते हैं कोर्स को, तो उसका फ्री लिंक डिस्क्रिप्शन में उसको जरूर जाके ज्वाइन कीजिएगा। चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम शुरुआत करते हैं Web 3.0 क्या है। सो, सबसे पहले हम बात करते हैं evolution of an internet. Web 3.0 that means कि डेफिनेटली यहां पे 1.0 भी है और 2.0 भी है। इसके बाद आता है 3.0। तो 1.0 क्या है? 1.0 आप यूं समझ सकते हैं कि ये first generation of an internet था। जब सबसे पहले पहला इंटरनेट आया और जब वो वेबसाइट्स हुआ करते थे तो वो वेबसाइट्स में सिर्फ आप कंटेंट को देख सकते थे लेकिन ज्यादा इंटरेक्ट नहीं कर पाते थे। ये था वेब 1.0। इसके बाद में जो नया ट्रेंड आया that was a web 2.0, क्योंकि वेब 1.0 जो करीब करीब 2004 के आसपास खत्म हो गया। इसके बाद जो भी एप्लीकेशंस बिल्ड होना चालू हुआ, ये वो एप्लीकेशंस थी जहां पर आप एग्जैक्टली इंटरेक्ट कर सकते थे, चाहे वो वेबसाइट है, उसमें सीएसएस है, उसमें एचटीएमएल है, आप उस साइट में जाकर के इमेज को अपलोड कर सकते थे, डाउनलोड कर सकते थे, फॉर्म को फिलअप कर सकते थे, मतलब बहुत सारा इंटरेक्शन स्टार्ट हो गया। तो ये जो जनरेशन कहलाई वो हुई Web 2.0। और इसी जनरेशन में आप और हम जैसे लोग फैमिलियर हुए फेसबुक से, फैमिलियर हुए इंस्टाग्राम से और यूट्यूब से। मतलब एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर एग्जैक्टली आप इंटरेक्ट कर सकते थे, ये कहलाया Web 2.0। मतलब वेब 2.0 में आप, वेब 1.0 में आपको सिर्फ स्टैटिक वेबसाइट दिखा करते थे, 2.0 के अंदर आप एक्चुअली साइट के साथ इंटरेक्ट कर पा रहे थे। और 2.0 के अंदर बहुत सारी ऐसी company, just take an example, Google, Alphabet Inc ने बहुत पैसा बनाया और बना रही है क्योंकि वो यूजर का डेटा बहुत ज्यादा कलेक्ट कर रहे हैं। सिमिलरली अमेजॉन पैसा बना रहा है, सिमिलरली फेसबुक पैसा बना रहा है। ये सारी companies lot of amount accumulate कर रहे हैं, किस बेसिस पे? यूजर का डेटा ग्रैब करके। मतलब एक प्राइवेसी बड़ा कंसर्न है। सिंपल शब्दों में यूं बताऊं कि जब भी आप फेसबुक पे जाकर के किसी पोस्ट को कितने टाइम तक देखते हैं या फिर किसी रील्स को कितना व्यू करते हैं, उसके हिसाब से फेसबुक आपका डेटा ग्रैब करता है और वो मार्केट के अंदर एडवर्टाइजर्स को सेल करता है, जिससे एडवर्टाइजिंग का, एडवर्टाइजिंग का रेवेन्यू सारी कंपनीज बनाती हैं। Similarly with Google, Google आप Google सर्च इंजन पे किस तरीके से इंटरेक्ट और सर्च करते हैं, उसके बिहाफ पे Google search engine Google AdWord के थ्रू एडवर्टाइजमेंट को सेल करता है और वो पैसा बनाता है।
सिमिलरली यहां पर बहुत सारे डेटा प्राइवेसी के इश्यूज भी हमने पिछले दो तीन सालों के अंदर सुने हैं, जहां पर डेटा को कंप्लीटली सेल किया गया या फिर डेटा स्टोलन हुआ। तो ये कहीं ना कहीं Web 2.0 एक सेंट्रलाइज्ड मैकेनिज्म था, जहां पर आपका डेटा किसी एक सेंट्रल अथॉरिटी के पास में और वो उसको जैसा चाहे जिस तरीके से चाहे वो यूज कर सकता है। तो यहां पर आप एक तरीके से क्रिएटर है, लेकिन वो क्रिएटर जिसको पूरा 100% अर्निंग नहीं मिलता है, बल्कि उसकी डेटा को यूज करके कोई और कंपनी उससे भी ज्यादा पैसा बनाती है। तो that's called as a web 2.0, जहां पर कोई सेंट्रल अथॉरिटी होती है जो आपके डेटा को कंट्रोल कर रही है और आप ही के डेटा से वो पैसा बना रही है। नाउ इसी के साथ हम सबने विटनेस किया 2009 के अंदर जब बिटकॉइन ब्लॉकचेन बेस्ड टेक्नोलॉजी का इंट्रोडक्शन हुआ, और जैसे ही हुआ तभी से Web 3.0 मार्केट में डिस्कस होना स्टार्ट हो गया। दूसरे सरल शब्दों में बताऊं तो Web 3.0 एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर किसी का भी कंट्रोल नहीं है। ये एक तरीके से एक डिसेंट्रलाइज्ड प्लेटफॉर्म है। मान लीजिए कि आपने कोई ब्लॉग लिखा और वो जो ब्लॉग है अगर वो उस डिसेंट्रलाइज्ड नेटवर्क पे है तो एक बार आपने लिख लिया तो उस पर्टिकुलर कंटेंट की कॉपी कोई कर नहीं पाएगा। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज, web 3.0 is the upcoming future. आने वाले 2-3 सालों के अंदर आपको जबरदस्त बूम इसके अंदर देखने को मिलेगा। और इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है, एडवांटेज कहूं या डिसएडवांटेज कहूं, एडवांटेज ये है कि यहां पर किसी भी कंपनी का कंट्रोल नहीं रहेगा, चाहे Google हो चाहे फेसबुक हो, किसी का भी कंट्रोल नहीं रहेगा। इंस्टेड यहां पर जो अभी आप जो एसईओ करते हैं, इसका हम लास्ट में डिस्कस करेंगे कि इसका एग्जिस्टिंग आपकी Blogging और एफिलिएट मार्केटिंग और Digital Marketing जर्नी पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा। लेकिन इसको आप सरल शब्दों में यह समझें कि जिस तरीके से आज आप सर्च करते हैं तो आपके पास कुछ क्राइटेरियाज है कि Google ऐसा रैंक करता है, लेकिन फ्यूचर के अंदर वहां पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग जैसे प्लेटफॉर्म रहेंगे। ये एग्जैक्टली क्या करेंगे, ये यूजर के डेटा को कुछ इन डेप्थ में जाएंगे और उसके बाद सारा डेटा ग्रैब करेंगे। इन शॉर्ट कि आज के डेट के अंदर Google का अपना डेटाबेस है, याहू का अपना डेटाबेस है, फेसबुक का अपना डेटाबेस है। आप जब अलग-अलग सर्च इंजन में जाते हैं और जाके सर्च करते हैं तो उनके एल्गोरिथम और उनके क्राइटेरिया के हिसाब से आपको आउटपुट मिलता है। लेकिन Web 3.0 एक सेंट्रल रिपोजिटरी, एक डिजिटल डिसेंट्रलाइज्ड सिस्टम है जहां पर सारा डेटा कहीं ना कहीं एक ही ब्लॉकचेन पे पड़ा हुआ है। नाउ कभी भी आप किसी भी क्वेरी को सर्च करेंगे तो वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के हेल्प से पूरे सेंट्रल डेटाबेस से आपका डेटा वेल एक्यूरेसी के साथ फाइंड आउट करके देगा। तो इन शॉर्ट आपका जो सर्चिंग का पैटर्न है, इन शॉर्ट जिस तरीके से वेबसाइट्स को पुल करके डिस्प्ले करवाया जाएगा, मतलब जो सर्च रैंकिंग का जो क्राइटेरिया है, ये सब कुछ बदलने वाला है जब Web 3.0 फुली मार्केट के अंदर इंप्लीमेंट हो जाएगा। और इन शॉर्ट में अगर बताऊं तो Web 3.0 एक तरीके से ब्लॉकचेन बेस्ड टेक्नोलॉजी है। इनडायरेक्टली मैं कहूं तो इसी की वजह से क्रिप्टो करेंसीज चलते हैं, राइट। तो blockchain is going to be the future and hopefully this is the coming future as part of a web 3.0।
क्योंकि यहां पर अभी जिस तरीके से मार्केट में अडॉप्शन हो रहा है दैट्स मैसिव. इसकी जो स्टार्टिंग हुई थी 2017 के आसपास हुई थी, लेकिन रिसेंटली जब फेसबुक ने अपना रीब्रांडिंग किया फ्रॉम फेसबुक टू मेटा, एक तरीके से मेटावर्स, तो यहां से ये जो Web 3.0 है वो बहुत ही ट्रेंड में आ चुका है। तो अगर आप मुझसे ये पूछेंगे कि तो क्या Web 2.0 आपकी Blogging और ये सब कुछ खत्म हो जाएगा, सो द पॉइंट इज कि ये नियर फ्यूचर में पॉसिबल नहीं है कि आज और एक दो साल के अंदर कुछ ऐसा चेंजेस आएगा, लेकिन hopefully within 3 to 5 years definitely आपको मैसिव चेंज देखना मिलने वाला है इंटरनेट वर्ल्ड के अंदर। Now the most important part, तो क्या आपकी कंटेंट राइटिंग जो आप करते हैं वो आपको नहीं करना होगा? तो सिंपल सी चीज है, जब Web 3.0 भी आएगा तो यूजर्स को कंटेंट की जरूरत तो पड़ेगी, और जब वो कंटेंट की जरूरत पड़ेगी तो आपके लिखे हुए कंटेंट ही यूजर को दिखाई देंगे। बट द पॉइंट इज कि अभी आपके पास वो स्टैटिक एसईओ के रूल नहीं रहेंगे कि Google ने ये अनाउंसमेंट रोल आउट किया है कि भाई आप टाइटल में ये यूज करो, ये कीवर्ड यूज करो तो आप रैंक करोगे, आप बैकलिंक बनाओ तो आप रैंक करोगे। नाउ ये जो क्राइटेरियाज है search engine optimization, search engine ranking के, वो Web 3.0 आने के बाद टोटली बदल जाएंगे। इसीलिए एक छोटा सा हिंट कि अगर आप आज से किसी भी टाइप का कंटेंट प्रोड्यूस कर रहे हैं तो मेक श्योर कीजिएगा आप लॉन्ग टेल कीवर्ड पे काम करें, क्योंकि फ्यूचर जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होगा वो स्मॉल कीवर्ड पे कभी भी आपके कंटेंट को रैंक करने वाला नहीं है। वहां पर ज्यादा से ज्यादा आपके कंटेंट को एनालाइज किया जाएगा एक targeted long tail query, because that will go in depth. उसके पास पूरा सेंट्रल डेटाबेस रहेगा एक सिंगल ब्लॉकचेन का, तो उस डेटाबेस से वो एक टारगेटेड और एक स्पेसिफिक आंसर्स का डिटेल ही वहां से पुल करेगा। तो मेक श्योर अगर आप आज से कोई भी डेटा इंप्लीमेंट कर रहे हैं तो हमेशा मेक श्योर कीजिएगा आप लॉन्ग टेल कीवर्ड के अराउंड ही कंटेंट फोकस कीजिएगा। तो यह है Web 3.0 जो कि है अपकमिंग फ्यूचर। अगर आप चाहते हैं इसके बारे में डिटेल जानना और समझना तो blockchain technology and crypto currency is my favourite subject. So आप mrvyasidea.com site को स्टार्ट कीजिए फॉलो करना। मैं अभी रिसेंटली बहुत सारे कंटेंट इसी टेक्नोलॉजी के अराउंड वहां पे पब्लिश करने वाला हूं, जो होपफुली आपके लिए एक एक्साइटिंग लर्निंग हो सकता है, and this is definitely going to change the internet and digital marketing. So hopefully आपको इस वीडियो में कुछ नया सीखने को मिला होगा। ऐसे इंफॉर्मेशन मैं लाता रहूंगा, लेकिन मेक श्योर कीजिए अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके अपने ओपिनियन बताना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।